नमस्कार, knocking news डॉट कॉम में आपका स्वागत है। मैं हूं गिरिजेश वशिष्ठ। कुत्तों को लेकर बहुत सारे वीडियो आपके सामने आ रहे होंगे और बहुत सारी ऐसी घटनाएं आप अखबारों में पढ़ रहे होंगे जिनमें आपको पता लगता है कि कुत्तों ने अपने ही मालिक के प्राण ले लिए या किसी और को मार डाला या खेलते हुए किसी छोटे बच्चे को मार दिया। ये सारी घटनाएं और ये सारी सूचनाएं जब आप सुनते होंगे तो दर्द होता होगा, तकलीफ़ होती होगी। और हम में से बहुत सारे डॉग लवर्स हैं जो कभी नहीं चाहते कि इस तरह की घटनाएं हों। और इसके कारण सोसाइटी हमारी दो हिस्सों में बंट गई है। आधे लोग कुत्तों को पसंद करते हैं, आधे लोग कुत्तों से नफरत करते हैं या डरते हैं या चिढ़ते हैं। तो अब ये घटनाएं क्यों हो रही हैं, पहली चीज़। कैसे इनसे बचा सकता है, दूसरी चीज़। और कुत्ते पालना भी एक तमीज़ का काम है जो आपको तमीज़ के साथ आना चाहिए। और अगर उसके बगैर आप कुत्ते पाल रहे हैं तो आप अपने लिए भी और दूसरों के लिए भी खतरा खड़ा कर रहे हैं। तो इन सारी चीज़ों को समझते हुए आज एक साइंटिफिक समझ के साथ ये जानने की कोशिश करेंगे कि कुत्ते इतने हिंसक हो जाते हैं तो कैसे हो जाते हैं, और कुत्ते अगर हमारे मनुष्य के लिए ईश्वर का एक उपहार है तो हमारी गलती से वो एक अभिशाप भी बन जाते हैं। इसी पे बात होगी। कहीं मत जाइए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बहुत सारी जानकारियाँ मिलने वाली हैं। इसके बाद आप कुत्तों के विशेषज्ञ हो जाएंगे एक तरह से। हमारा यूपीआई आईडी डिस्क्रिप्शन में है, उसके ज़रिए आप हमारी मदद करना चाहें तो भुगतान कर सकते हैं और क्यूआर कोड भी स्क्रीन पर दिखाई देगा। मैं अभी आया। लखनऊ के कैसरबाग इलाके में एक 80 साल की रिटायर्ड टीचर थीं। उनके बेटे ने दो कुत्ते पाले हुए थे और दोनों कुत्तों को वो खुद भी बहुत प्यार करती थीं और अक्सर अपने कुत्तों को घुमाया फिराया टहलाया करती थीं। और छत पर वो अपने कुत्ते को जब टहला रही थीं तो अचानक उनके कुत्ते ने उन पर हमला बोल दिया और उनको इतना ज़्यादा घायल कर दिया कि उनकी बाद में मौत हो गई। उन्होंने अपने बेटे को फ़ोन करके बुलाया, उनका बेटा जिम ट्रेनर है, और जब वो आया और हॉस्पिटल लेके गया तब तक देर हो चुकी थी। बेगूसराय में कुत्तों के एक झुंड ने एक महिला को मार डाला। तीन मामले वहाँ हो चुके हैं, कई लोगों पे कुत्ते हमला कर चुके हैं। इस तरह की खबरें लगातार आपको मिल जाएंगी। कुत्तों ने एक महिला के भाई को मार डाला, उसके पति को विकलांग कर दिया। ये मामला लंदन का है। बेंगलुरु का एक मामला है जिसमें एक बेघर महिला की जान कुत्तों ने ले ली। वो सड़क पे एक बेघर महिला थी, उसको कुत्तों के झुंड ने घेर लिया। इसी तरह से मयूर विहार फेज़ टू में एक भाई साहब की फैक्ट्री थी, उन्होंने अपनी फैक्ट्री की रक्षा के लिए कुछ कुत्तों को रखा, उनको तरह तरह की ट्रेनिंग देते रहते थे। डॉग, ये जो खिलौने होते हैं, डॉल्स वगैरह, इन पे हमला करने की। एक दिन एक बच्चा खेल रहा था, उस कुत्ते को लगा कि ये भी खिलौना है, उसने उस पर हमला कर दिया, बच्चे की मौत हो गई। इसके साथ दूसरी खबरें भी होती हैं। सुल्तानपुर में एक आदमी था, उसकी जान बचाने के लिए कुत्ते ने हमलावरों पे टूट पड़ा और हमलावर की गोली कुत्ते को लग गई, इससे कुत्ते की मौत हो गई। और ये सब चीज़ें आप पढ़ते रहते होंगे, मुजफ्फरपुर पुर में भी एक खबर आई कि जो है रेबीज़ से पीड़ित कुत्ते ने दस बच्चों को काट लिया। नागपुर में एक खबर आई कि पाँच साल के मासूम को नोच नोच के आवारा कुत्तों के झुंड ने मार दिया। अब ये सारी खबरें जब आप सुनते होंगे तो आपके मन में आता होगा भाई कुत्ते बहुत खतरनाक होते हैं, इनसे दूर रहना चाहिए। लेकिन इतना आसान नहीं है। आप जहाँ पे भी जाएंगे कुत्ते तो आपको मिलेंगे ही मिलेंगे। हर सड़क पे कुत्ते होते हैं, हर सड़क पे कोई ना कोई कुत्ता उस सड़क का रखवाली करने वाला, उसकी वो टेरिटरी होती है जहाँ पे वो किसी दूसरे को घुसने नहीं देता। और लोगों के घर में भी कुत्ते मिलते हैं। तो ये 35 करोड़ का आंकड़ा मेरे को तो थोड़ा लग रहा है कि कम है, कुत्तों की आबादी इससे ज़्यादा होनी चाहिए। लेकिन बहरहाल जो आंकड़े हैं वो आंकड़े हैं, और ये आंकड़े कह रहे हैं कि इस तरह की घटनाएं हो रही हैं। तो आपको ये समझना पड़ेगा कि कुत्ता काटता क्यों है। जब तक आपको ये समझ में नहीं आएगा कि भाई कुत्ता किसी को काटने क्यों लगता है, क्योंकि 35 करोड़ कुत्ते हैं लेकिन घटनाएं तो 3500 भी नहीं मिल रही हैं। तो ये जो घटनाएं हो रही हैं ये किन के साथ हो रही हैं, क्यों हो रही हैं? तो जब आप कुत्ता पालते हैं तो आपको बहुत सारी चीज़ें ये समझने और बताने की ज़रूरत है कि आप मुंह उठा के निकल पड़े और कुत्ता पालने, ये कुत्ता पालने का तरीका नहीं है। और इसीलिए बहुत सारे वेटनरी एक्सपर्ट हैं, जानकार लोग हैं, उनकी आप मदद ले सकते हैं। ऊपर से हमारे हिंदुस्तान की सरकार भी जो है उसको भी किसी का कोई उसको समझ में तो कुछ आता ही नहीं है। दुनिया भर में जिस तरह से कुत्तों की ब्रीड को लेकर सेंसिटिविटी है, भारत में बिल्कुल नहीं। ज़्यादातर कुत्ते जो है ये दो तीन चार जो नस्लें हैं, इनके कुत्ते ही लोगों को ज़्यादा काटते हैं। और वो नस्लें कौन सी हैं पहले मैं आपको बता देता हूँ। लखनऊ वाले में पिटबुल था। पिटबुल उल्टी खोपड़ी का कुत्ता होता है और बहुत ज़्यादा एग्रेसिव होता है, आक्रामक होता है। Germany, Denmark, France, Spain, Britain, Ireland, Romania, Canada, Italy और फ्रांस में पिटबुल को बैन किया गया है क्योंकि ये कुत्ता पालने के योग्य नहीं है। और भारत में धड़ल्ले से लोग पालते हैं और गर्व से पालते हैं, वो तो बहुत प्यारा होता है। वो सिर्फ रहा है, उसका जबड़ा इतना पावरफुल है कि एक बार अगर वो पकड़ ले तो चूर्ण बना सकता है और बहुत गुस्सैल होता है। गुस्सा आने पर उसको मालिक भी काबू नहीं कर सकता। ऐसे पिटबुल आप पाल रहे हो, हमारे देश में पाले जा रहे हैं। जैसा कि लखनऊ में 80 साल की उस रिटायर्ड टीचर महिला की मौत हुई है, उसमें उसके बेटे का पिटबुल पालने का, ऐसे खतरनाक कुत्ते पालने का शौक़ शामिल था। रॉटवाइलर कुत्ता जो है उसके बारे में भी हम देखते हैं, बहुत सारे लोग पालते हैं घरों में। उसकी भारी सी आवाज़ होती है भौंकने की, लोगों को अच्छी लगती है और हर वक्त वो चुस्त रहता है, कभी वो सोता नहीं है। और स्पेन और फ्रांस में उसको रोक लगाई गई है। भारत में इन कुत्तों के पालने पर रोक क्यों नहीं लगती, ये सवाल एक बड़ा है। और ये नस्ल आमतौर पर चौकीदारी में तो तेज होती है, आमतौर पर फार्म हाउस वगैरह में पालें, कहीं पालें, क्योंकि ये कभी सोएगा नहीं, ये अलर्ट रहता है। एक और कुत्ता अकीता, जैपनीज ब्रीड है, टेडी बियर, इसको टेडी बियर कहते हैं। तो जो एक घटना मैंने बताई कि बहनोई की और उसकी हत्या कर दी गई, उसमें अकीता का ही हाल था, हाथ था। और इतना प्यारा और सुंदर होता है कि लोग इसको टेडी बियर कहते हैं कि ये घर में पालने लायक कुत्ता नहीं है। जितनी ब्रीड्स मैं बता रहा हूँ ये घरों में पालने लायक ब्रीड्स नहीं हैं। जापान से निकली है नस्ल, स्पेन और आयरलैंड में इस पर रोक लगाई गई है क्योंकि बेहद आक्रामक किस किस्म का कुत्ता है और बड़ा मूडी है। खेलते खेलते भी कभी भी वो भड़क सकता है और हमला कर सकता है। अमेरिकी कैनल क्लब के मुताबिक इस कुत्ते को बच्चों के साथ अकेला नहीं छोड़ना चाहिए और इसको आप घर में पालने के लिए ले आते हैं। एक और मास्टिफ करके एक ब्रीड है, ये इसमें कई किस्म के कुत्ते आते हैं जो सभी फ्रांस में इन पे रोक लगाई गई है। इनका स्वभाव शांत होता है, बहुत ज़्यादा ताकत होती है, घुमाना आसान नहीं और कमज़ोर अगर आदमी हुआ तो घसीट के ले जाएंगे वो, तो ये अपने आप में समस्या है। स्टेफोर्ड शायर टेरियर, ये भी एक कुत्ता है। Denmark, Germany, Spain, Ireland, France और रोमानिया में इसको बैन कर दिया गया है। और इसके ये कुत्ते वैसे तो पारिवारिक माने जाते हैं, लेकिन इनके भीतर भी अपने टेरिटरी को लेकर बहुत सेंसिटिविटी होती है और ये बड़ा ख़तरनाक है, क्योंकि कुत्ता सिर्फ आपके लिए नहीं ना, आपका पड़ोसी आपके घर में आ गया अनजाने में और ये कुत्ता टेरिटरी को लेके बहुत पॉजिटिव है, हमला कर देगा। एक शेफर्ड डॉग है। शेफर्ड डॉग मतलब आमतौर पर शेफर्ड डॉग जो होते हैं, शेफर्ड डॉग होते हैं वो जो चरवाहों के कुत्ते होते हैं, जानवरों को घेरने के काम आते हैं। और ये है रशियन शेपर्ड, ये डेनमार्क में कुत्ता बैन है और अपने अपनों की खूब हिफाजत करता है, लेकिन बाहरी किसी चीज़ को बर्दाश्त नहीं कर पाता, भले ही बच्चे हों, मेहमान हों, जानवर हों। इस कुत्ते का वजन 80 किलो तक होता है। तो अगर आप इस तरह के कुत्ते पालेंगे तो आप मुसीबत मोल ले रहे हैं, जोखिम भरा काम कर रहे हैं, क्योंकि आप उसकी प्रवृत्ति जानते हैं। वो जानवर घर में पालने का जानवर नहीं है, उसको अलग-अलग परिस्थितियों में अलग-अलग जगह पाला जाता है, कहीं-कहीं पाला जाता है, वो घर में पालने के लिए नहीं है। हम लोग फ्लैट्स और कोठियों में रहते हैं, हमारे पास हम उन जगहों पे उन कुत्तों के साथ में न्याय नहीं कर रहे हैं। उनको अधिक जगह चाहिए, उनको एक्सरसाइज करने के लिए चाहिए, उनको जंप करने के लिए चाहिए, उनको ट्रेनर चाहिए, बड़े-बड़े मैदान चाहिए, या तो आपका फार्म हाउस हो, फार्म हो, जहाँ पे वो रह सकें। अब आपको मैं कुत्तों की साइकोलॉजी के बारे में बताना चाहता हूँ कि कुत्ते काटते कब हैं और क्यों हैं, क्योंकि जब तक आप ये नहीं समझेंगे कुत्तों से बच नहीं सकते। देखिए, घटनाएं बहुत खतरनाक हो रही हैं और इन खतरनाक घटनाओं के बीच में अगर हमको बचना है तो ये नॉलेज बहुत ज़रूरी है। तो अगर आपके आसपास जो कुत्ते काट रहे हैं उसमें से बहुत सारे कारण हैं, जिसमें से एक फियर बेस्ड है, यानी डर पे आधारित है। आपका कुत्ता जब डर जाता है और वो अपने आप को घिरा हुआ अनुभव करता है तो अटैक करके बचता है वो।
इसी के साथ आपकी एक आदत भी बता दूं। हम मनुष्यों की आदत होती है, कोई भी व्यक्ति अगर अपनी मर्जी के मुताबिक काम नहीं कर रहा है तो हम उसको पीटते हैं। और ये आदत इसलिए है क्योंकि हमारे ख़ानदान से ये परंपरा चली आ रही है। हमारे घर के बड़े भी जब उनके मर्जी के मुताबिक काम नहीं करो तो पीटते थे। हमको लगता है कि किसी से अपनी बात मनवानी हो तो उसको पीट देना चाहिए, लेकिन ये नेचुरल इंस्टिंक्ट नहीं है। जानवर ये नहीं जानता है कि उसको किस बात के लिए पीटा जा रहा है। ध्यान रखिएगा, इस बात को नोट कर लीजिएगा। जानवर ये नहीं जानता है कि उसको किस बात के लिए पीटा जा रहा है, जानवर ये जानता है कि उसको कौन पीट रहा है। तो जब आप उसको पीट रहे होते हैं कुत्ते को किसी भी कारण से, भले ही वो डर जाए, इधर उधर घुस जाए, लेकिन वो ये नहीं जानता कि आपने उसको सुसु करने के लिए पीटा है, पॉटी करने के लिए पीटा है, सोफ़ा फाड़ने के लिए पीटा है, या बैग फाड़ने के लिए पीटा है, चप्पल काटने के लिए पीटा है, उसको नहीं पता। उसको ये पता है कि ये आदमी मुझे पीट रहा है। और अगर वो आपसे ज़्यादा सुरक्षित हो गया तो आपके ऊपर हमला कर सकता है। और ये मुझे लखनऊ वाला जो माता जी का मसला है उसमें कहीं ना कहीं ये भी एक फैक्टर लगता है। देखिए, आप जानवरों के सर पे दोष डाल के बच नहीं सकते हैं, आप जानवरों को दूर करके भी नहीं बच सकते हैं। आपको साथ रहना सीखना ही होगा। जैसे कुत्ता आपके साथ रहना सीखता है और वो आपके साथ जीवन जीना सीखता है, आपकी आंखों पे नज़र रखता है, आपकी आंख के एक इशारे पे काम करता है। लेकिन आप उसको दिमागी तौर पे पागल कर दोगे तो उसका नतीजा आपको भुगतना ही पड़ेगा। दूसरा एक डिफेंसिव एग्रेशन होता है जो इस फियर एग्रेशन से ही मिलता जुलता है कि कुत्ता जैसे डर के मारे हमला करता है, वैसे ही सुरक्षा के लिए भी हमला करता है। उसको लगता है कि अब मेरी जान चली जाएगी, बचना है मुझे, या ये आदमी मेरी जान ले सकता है, ये मुझे रोज़ पीटता है, तो वो हमला कर सकता है। तो ऐसे में कुत्ते को थोड़ा प्यार से रखिए और कुत्तों को कुछ भी काम कराना है तो रिवार्ड दे के कराना ये सीखिए। जो लोग मुझसे सोशल मीडिया पे मिले हुए हैं, मेरे पास भी एक छोटी सी कुतिया है और वो भरपूर वो सारे काम करती है जो मैं चाहता हूँ, लेकिन मैं उसको रिवॉर्ड करता हूँ। मैं कहता हूँ बैठ जाओ, बैठ जाती है, झट से उसको एक टॉफ़ी देता हूँ, एक ट्रीट देता हूँ, कुकी देता हूँ। मैं उसको कहता हूँ लेट जाओ, लेटती है, झट से कुकी देता हूँ। तो उसको ये पता है कि लेटने से कुकी मिलती है और हंटर मार के मैं उससे कोई काम नहीं करा सकता, हो सकता है कि एक दिन मेरे ऊपर हमला कर दे। इसी तरह से एक सोशल एग्रेशन होता है, क्योंकि कुत्तों को अगर आप बाकी कुत्तों से मिलने जुलने नहीं दोगे, लोगों से मिलने जुलने नहीं दोगे, आपके घर आदमी आता है, कहते हैं कुत्ते इसको कमरे में बंद कर दीजिए, कमरे में बंद कर दीजिए। जब आप कुत्ते को कमरे में बंद कर देते हैं, उसको सामाजिकता नहीं आती है, वो लोगों से मिलता जुलता नहीं है, ऐसी स्थिति के कारण भी कई बार एग्रेसिव हो जाता है। अमेरिका में डॉग पार्क होते हैं, बहुत सारे देशों में होते हैं, भारत में भी कई जगह बनाए जा रहे हैं, जहाँ पे बहुत सारे कुत्ते घूमने जाते हैं, कुत्ते एक दूसरे से मिलते हैं तो एक सोशल बिहेवियर सीखते हैं, सामाजिकता सीखते हैं, तो वो हमला नहीं करते। इसके अलावा कुत्ते कई बार पेन एलिटेड एग्रेशन भी होता है उनका, जब दर्द हो रहा है काट लिया, वो सारा भी होता है। इसके अलावा उनकी सारी चीज़ों के बीच में आप एक चीज़ ध्यान रखिए जो आपको समझना बहुत ज़रूरी है, और वो ये है कि कुत्ता कोई भी हो, किसी भी नस्ल का हो, वो काटता ही काटता है। ऐसा कोई भी कुत्ता नहीं है जो जीवन में पैदा हो और काटे बगैर मर जाए। वो अपनी लाइफ में कुछ बार तो काटेगा ही काटेगा। हालांकि वो बहुत ख्याल रखता है, बहुत केयर करता है, वो अपनी ग्रिप का ख्याल रखता है कि मुझे कितनी पकड़नी है, कितना दबाना है, कितना काटता है। अब इस बच्चे का मुझे स्ट्रेस नहीं पता जो लखनऊ वाला है या जो बाकी मामले आ रहे हैं कि किस तरह के स्ट्रेस में उसने मारा, किस तरह के स्ट्रेस में उसने काटा। इसके अलावा कुछ बिहेवियर कुत्तों के ऐसे भी होते हैं जो आपको समझना चाहिए, जो होते हैं सामाजिक बिहेवियर कुत्तों के, या जिसको प्रीडेटर वाले बिहेवियर कहेंगे आप, या जो उनके खून में हैं। और वो बिहेवियर है कि अगर कोई जानवर दौड़ रहा है तो उसके ऊपर दौड़ के हमला करना, दौड़ते हुए किसी भी जानवर पे, किसी भी पशु पक्षी पे हमला करना, उसको पकड़ना। और इस प्रोसेस में कई बार गलती से कुत्ते बच्चों को भी अपनी चपेट में ले लेते हैं। अब बड़ा मसला ये कि भैया आपने तो कुत्ता भी नहीं पाला, तो आपको मैं ब्रीड के लिए भी दोष नहीं दे सकता, और आपको ये भी नहीं कहा जा सकता कि आप कुत्ते को कैसे पालो कैसे नहीं पालो, क्योंकि वो तो आपने पाला ही नहीं हुआ है। मान लीजिए वो सड़क का कुत्ता है, किसी और के घर का कुत्ता है, तो ऐसी परिस्थितियों में जब आपके ऊपर मुसीबत आए, कुत्ता सामने खड़ा हो, तो आप क्या करेंगे? इसके लिए वैसे तो बहुत सारे तरीके बताए गए हैं, लेकिन कुछ तरीके जो हैं जो सर्वमान्य हैं, उनमें से एक तरीका है कि भैया कुत्ता सामने देखो और आपको लग रहा है वो एग्रेसिव हो रहा है, तो पहचानो पहले। कुत्ते जब एग्रेसिव होते हैं तो अपनी नाक को सिकोड़ते हैं, नाक को सिकोड़ते हैं तो उनके ऊपर के होंठ ऊपर जाते हैं और मसूड़े बाहर आते हैं। जब ऐसा हो रहा है तो समझिए कुत्ते का मूड अच्छा नहीं है, पहली चीज़।
दूसरा, कुत्ता आपके ऊपर आके कई बार जंप करता है, कुछ करता है, खेलने के लिए जंप करता है और आप उसे भाव नहीं देना चाहते, तो उसका तरीका है कि आप अपने पहले इस हिस्से को कवर करें, क्रॉस करके हाथ से अपने आगे के हिस्से को कवर कर लें। इससे कुत्ते को लगता है कि इसके हाथ मेरी तरफ नहीं, ये आदमी मेरी तरफ नहीं आ रहा है, और मुंह जहां कुत्ता है उस तरफ ना करके दूसरी तरफ कर लें। कुत्ते को नज़रअंदाज करने के तीन तरीके हैं। ना तो कोई आवाज़ निकालें, कुत्ते से कुछ बोले नहीं, कुत्ते को छुए नहीं और कुत्ते को देखे नहीं। ये तीनों काम आप मत करिए। अगर आप छुएंगे नहीं, देखेंगे नहीं और उसको नज़रअंदाज करेंगे, दूसरी तरफ मुंह करके खड़ा हो जाएंगे तो कुत्ता आपको नहीं काटेगा, क्योंकि उसकी इनसिक्योरिटी भी ख़त्म हो जाती है। दूसरा, कुत्ते से थोड़ा दूर रहिए। हो सकता है कि वो प्रॉक्सिमिटी के कारण इनसिक्योर फील कर रहा हो, डर रहा हो। अगर आप एक कदम पीछे हट जाएं तो वो शांत हो जाए, लेकिन अपने आप को शांत रखिए। आपके अंदर की जो भावनाएं हैं, आप डर रहे हैं, कांप रहे हैं, वो सब कम्युनिकेट होती हैं कुत्ते को। लंबी सांस लीजिए जब ऐसी मुसीबत हो और हाथ ऐसे करके दूसरी तरफ मुंह करके खड़े हो जाइए। कुत्ता सुरक्षित अनुभव करेगा और चला जाएगा। तीसरी चीज़, कोशिश करिए आप कुत्ते से ऊंचाई पर रहें। बच्चा है तो वो भी ऊंचाई पर रहे, और कुत्ता जितना छोटा ऑब्जेक्ट होता है उस पर उतना ज़्यादा कंट्रोल करता है। घर में हैं आप, कुत्ता अगर आपके ऊपर हमला कर रहा है या ज़्यादा वो कर रहा है तो झट से घुटने के ऊपर बैठ जाइए, कुत्ते का आकार छोटा हो जाएगा, उसका आपके प्रति रवैया बदल जाएगा। और इसी तरह से आप जब बाहर हैं और ज़्यादा लग रहा है तो हाथ ऊपर कर लीजिए, और जब हमला कर रहा है कुत्ता आपके ऊपर तो नज़रें तो बिल्कुल नहीं मिलाना है, नज़रें नहीं मिलाना है। और इसके अलावा अगर आपके हाथ में डंडा है तो आप क्या करेंगे, ये बड़ा सवाल है। डंडा कुत्ते को नहीं मारना है, क्योंकि मारेंगे तो उसकी इनसिक्योरिटी बढ़ जाएगी, वो अटैक कर देगा। या डंडा या कोई भी चीज़ है उसको ऐसे घुमा के कुत्ते का ध्यान उसकी तरफ करिए और उसको दूर फेंक दीजिए, तो कुत्ता उसके पास चला जाएगा। फिर अपनी जगह से पीछे हट जाइए, आप सुरक्षित हो जाएंगे। जो मूविंग ऑब्जेक्ट्स हैं उनके प्रति शिकारी वाले जानवर जो भी होते हैं उन सब का ध्यान अधिक जाता है, इसलिए आप भी ज़्यादा मूविंग ऑब्जेक्ट ना बने, उछल कूद ना करें, ये सब ना करें, शांति से खड़े हो जाएं, वो आपका कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा। और कुछ परिस्थिति ऐसी होती है जिसमें कुत्ता आपको डराने की कोशिश करता है, उसमें दृढ़ता की आवश्यकता होती है और वो दृढ़ता दिखानी होती है उसकी तरफ एकदम से उसको, लेकिन वो काम ना ही करे तो अच्छा है, क्योंकि वो ट्रेंड लोगों का काम है। अगर आप करेंगे तो हो सकता है कि आप कोई गलती कर दें और कुत्ता आप पे हमला कर दे। तो कुल मिला के ये सारी चीज़ें हैं। और मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले कहा था कि मैं आपको बताऊंगा कि वो कौन सी ब्रीड हैं जिनको पालना सुरक्षित है, वो जानना बहुत ज़रूरी है। और इसमें से कुछ नाम मैं आपको बता देता हूँ जो सबसे ज़्यादा सेफ माने जाते हैं, और वो है बुलडॉग। दिखने में तो बहुत बड़ा सब कुछ होता है, लेकिन बहुत प्यारा होता है, दिन भर सोता रहता है और घर वालों के साथ रहना पसंद करता है, काफ़ी फ्रेंडली होता है और लोगों को आने जाने वालों से उसको ज़्यादा मतलब नहीं होता है। गोल्डन रिट्रीवर बहुत खूबसूरत प्यारा बच्चे की तरह होता है और वो आपको अपने घर परिवार के सदस्य की तरह समझता है और किसी भी परिस्थिति में आप उसका गला भी दबा देंगे वो आप पे हमला नहीं करेगा और वो अच्छी तरह से जानता है कि आपके परिवार का वो सदस्य, और उसको सिखाना भी आसान होता है, इसलिए आसानी से वो सीख में आ जाता है और मालिक की अटेंशन बहुत चाहता है, पूरे दिन पीछे पीछे घूमता रहता है। जो पग होते हैं जिनका मुंह आगे से जो एक बीच में टेलीफोन कंपनी के विज्ञापन में दिखता था, बहुत क्यूट होते हैं, बहुत प्यारे होते हैं, बहुत लविंग होते हैं और मालिक से चिपके रहना पसंद करते हैं। बहुत सारा प्यार और दुलार कराना इनको पसंद है, पूरे दिन के ऊपर हाथ फेरते रहिए। बहुत सोशल भी होते हैं, लेकिन पग के साथ एक चीज़ होती है, उसकी नाक जो है ना, उसका स्पेस थोड़ा नैरो होता है और उस पूरे प्रोसेस में उसको सांस लेने में कुछ दिक्कतें आती हैं, तो उसको ज़्यादा भागदौड़ कराने से पहले देख लीजिए कि उसकी सांसों की आवाज़ तो नहीं आ रही है वगैरह वगैरह, लेकिन वो सेफ़ रहता है। कॉकर स्पेनियल भी बड़ा खूबसूरत कुत्ता है, लंबे लंबे कान, लंबे लंबे बाल, सबकी तस्वीरें लगा रहा हूँ मैं, आप देख लीजिएगा। और वो जो है काफ़ी अच्छा कुत्ता है और वो आपको कोई, वो उसको आप उसमें भरोसा कर सकते हो कि वो फन लविंग है, खेलता कूदता है, उछलता कूदता है, लेकिन वो नुकसान नहीं पहुंचाता। इसलिए महिलाओं को वो कुत्ता बहुत प्यारा लगता है, वो टेडी बियर की तरह होता है। इसी तरह से डेशहांड भी है, जो दोनों पैरों और लंबी बॉडी के कारण जर्मन ब्रीड है, बहुत बड़े साइज़ का होता है, लेकिन बहुत लविंग होता है, एकदम गऊ है। और जो छोटे-छोटे होते हैं ना स्पिट्ज, वाइट वाले, ये छोटे साइज़ के होने के कारण इनसिक्योर में अनुभव करते हैं। इनको आप घर में रख सकते हैं, ये हार्मफुल नहीं है, क्योंकि जितना स्पेस आप घर में देते हैं उसमें उनका काम चल जाता है। लेकिन फिर भी ये भी कभी-कभी इनका मूड भी उखड़ जाता है, हालांकि वो इतना छोटा है कि आपका ज़्यादा कुछ बिगाड़ नहीं सकता। उम्मीद करता हूँ वीडियो से आप दोनों चीज़ों को समझे होंगे। आपको ये समझ में आया होगा कि जानवर नफ़रत करने की चीज़ नहीं है, प्यार करने की चीज़ है। अगर वो आपको समझ रहा है तो आपको भी उसको समझना पड़ेगा और उसको समझकर ही आप उससे उसका लाभ ले सकते हैं, वो आपकी हिफाजत कर सकता है। अनेकों मामले हैं जिसमें मालिक को हार्ट अटैक हो रहा था, कुत्ता कूद गया, उसने उसको बचा लिया। इस तरह के सैकड़ों मामले हैं। मालिक के ऊपर गोली चल रही थी, उसको बचा लिया। इस तरह के बहुत सारे मामले हैं। और सत्य सनातन भैरव बाबा के ज़माने से पढ़ते आ रहे हैं, वो मनुष्य का कंपेनियन है, मनुष्य के साथ ही रहता है।
लेकिन हम सब लोग धीरे धीरे करके उसके साथ जो हमारी बॉन्डिंग है, हमारी समझदारी है, उसको लूज़ करते जा रहे हैं। हमको उस समझदारी को बढ़ाना चाहिए। जो जानकारियाँ मैंने इसमें दी हैं वो सारी जानकारियाँ अलग-अलग सोर्सेज से ली गई हैं, लेकिन फिर भी आप किसी भी प्रकार की कोई चीज़ अप्लाई करने से पहले जो फील्ड के एक्सपर्ट्स हैं उनसे बात ज़रूर कर लें। हमारी जानकारी को अंतिम ना माने। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाएँ, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। नमस्कार, जय हिंद।